हेलो वेलकम बैक टू माई चलेंग आज बताने वाला हूँ क्लोनाक्स एमडी 0.25 टाबलेट की बारे में जो की घावराट और बेचानी कंडिशनों में इसको यूज करते हैं इसके और भी कंडिशनों में इस टाबलेट को यूज करते हैं आगे बताऊंगा इस वीडियो को पूरा देखना और आप नहीं है ते सस्क्राइब कर देना जाते जाते बेल आइकान भी बजा देना क्योंकि आगे में रिसिन की जानकारी कोई भी वीडियो पोस्ट करें सबसे पहले आपके पास नटिपकेशन चला जाए क्लोनेक्स 25 ये एन फार्मासिया लावोटाइट प्राइबेट लिमिटेट कमपानी ने मेनुफेक्चर करती है इसका MRP 20 रुपीज वान स्टिम में 10 टाबलेट आती है इसका जा इंगिरेंस है क्लोना जीपाम 0.25 mg आये चलते है किन किन कंडिशन में इस टाबलेट को यूज करते है जान लेते है जिन लोगों को निंद नहीं आती है उस कंडिशन में इस टाबलेट को यूज किया जाते है जिन लोगों को चिंता और हमेशा डिप्रेसान में रही थे उन लोगों को लिए इस टेबलेट को यूज किया जाते है किसी को मिलगी की पब्लेन हो तो इस टेबलेट को यूज किया जाते है जिन लोगों को आजानाग घबराट और डेरन लागने लगी हो उस कंडिशनों में इस टेबलेट को यूज किया जाते हैं किसी को आजानाग बहुत ज़्यादा बीपी हाई हो गया है उस कंडिशनों में इस टेबलेट को यूज किया जाते हैं आप बताते हैं डोज लेने की साही तरीका डोज लेने से पहले डॉक्टर से एक बाद सला जरू लेना है और एक बात इस टेबलेट को आप मरजी से नहीं ले डॉक्टर की प्रिस्क्राइब पे ही एक टेबलेट इूज करे आपका कंडिशन देखते ही डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं दिन में कितने बाल लेने चाहिए नॉर्मली डॉक्टर दिन में एक बात देती है रात को खाने के बाद और इस टेबलेट को एमजेंसी टेबलेट भी कहा जाता है क्योंकि जिसका आजानाक डर लगने लगा हो या आजानाक बीपी पेसार हाई होने लगा हो उस टाइम पे इस टेबलेट को यूज किया जाते हैं इस टेबलेट को पेस्किप्सन के इलावा कोई भी मेडिकल शॉप नहीं देगा आपको आप जानलेते हैं इसका साइड डिपीक्ट किया है इस टेबलेट को यूज करते वाख आपका काबज हो या आपका इसकिन में खुजली या इचिंग हो तब अब पता चलेगा साइड डिपेक्ट हो रहा ही है अब तुरन इस टाबलेट को बंद किजिए और डक्टर की सला लिजिए एरा क्लोनेक्स MD 0.25 की फूल आप इनफोर्मेशन आई ओप ए वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक कर देना आपका कोई सावाल है तो कॉमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हैं तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक यू फार इस वीडियो वाचिंग डिजिटल मेडिलाई